हेलो दोस्तो, Be wise and wealthy चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो, finally most awaited IPO, Zometo IPO open होने जा रहा है 14th of July को जी हा दोस्तो, इसका wait हम कई time से कर रहे थे, finally यहाँ पर IPO के details आ चुकी है तो आज की वीडियो में दोस्तो, पूरी जानकारी में आपको A to Z Zometo के बारे में देने वाला हूँ कमपनी के रिगार्डिंग देने वाला हूँ, क्या कमपनी के हैं पर prospect है, क्या growth की strategy है, कैसे इसके valuations है क्या यहाँ पर grey market है, क्या हमको listing gain के लिए apply करना है, यह long term के लिए, उसके पीछे क्या rational है सारी चीज़ा आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो दोस्तो, बहुत informative, interesting होने वाला है पूरा देखेगा, बिन skip करें, बहुत अच्छे insight आपको Zometo के regarding देने वाला हूँ, तो अच्छा लगे वीडियो, प्लीज दोस्तो, like जरूर कीजिएगा तो जैसा कि आप देख पारें, दोस्तों, यहाँ पर 14 जुलाई को यह open होगा, 16 जुलाई को closing हो जाएगी face value already splitted है, एक रुपे हाँ पर face value रखी गई है, IPO price band देखिए, 72-76, मतलब कि दोस्तों, retail निवेशक की reach में price को रखा गया है, हाला कि यह splitted face value है, लेकिन already, आप देखेंगे, मुझे लगता है कि इसमें जवरदस्त आपको एक भारी भरकम subscription देखने को मिलेगा, especially from retail investors, लेकिन जातर startups देखने को मिलेंगे, loss making ही होते हैं, क्योंकि startups का main focus होता है, sales को बढ़ाया जाए, एक बार market share capture किया जाए, एक बार अपने volumes को बढ़ाया जाए, जो अपने revenue को बढ़ाया जाए, उसके बाद जैसे ही market share अच्छा खासा capture हो जाएगा, उसके बार definitely जवरदस तरीके से profitable companies बन जाती है, तो इनका main focus यही रहता है, अगर आपको startups का जो समझना है, अगर behavior तो यही pattern रहता है उनका कि आप देखेंगे, जहादर startups आपको loss making की देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो शुरू-शूरू में market share capture करना जाते हैं, उसके बाद profitability आना शुरू होती है, तो Zomato के इसमें भी similar आपको यही देखने को मिलेगा, अगेन यह एक loss making company है, तो loss making company होती है, तो आप retail को अमिशा 10% ही allocation मिलता है, यह बात आप जानके रखिए, market lot है 195 shares का, listing है इसकी BAC पे, and issue size आप देख सकते हैं, करीब 9,000 करोड का है, 9,375 करोड, यानि 9,375, fresh issue मतलब पूरा है, and offer for sale है, 375, और यह offer for sale कौन कर रहा है, आपको पताई होगा, दोस्तों, infoage, यहां दोस्तों, infoage, यहां पर अपने stake sale कर रहा है, OFS route के थू, पहला I think, सारे 700 करोड यहां पर infoage, यहां पर OFS करने वारा था, लेकिन उसने बाद में अपने OFS को कम कर दिया है, price को, time table आप existing date है, 27th of July, अगर company के बारे में आपको बताना चाहूँ देखें, दोस्तों company के बारे में थोड़ा पढ़ते हैं, उसके बाद आपको आगे की details, financials मैं बताऊँगा, तो सब को पता है, करती क्या है, company, basically food delivery के regarding आपको पता है, आपको food delivery ही करती है, B2C offerings में food delivery है, इसके पास and dining out है, मतलब की dine out भी है, कराती है, जहांपर restaurants के थूँ ये, उनके साथ partnership है, तो वहांपर dining out भी, जो है, इनके B2C offerings में आता है, और B2B segment में इनके hyper pure है, जहांपर ये supply करते है, high quality ingredients and kitchen products to the restaurant, तो ये एक इनका B2B segment है, मतलब की business to business, जहांपर ये दूसरे business को यहांपर supply कर रह है, and Zomato Pro, जो इनका customer loyalty program है, उसके तहर वह भी B2B में, यहांपर आपको consider होता हूँ, देखने को मिलेगा, 23 countries में देखिए, इनकी presence है, अची खासी, जो है, strong footprints है, and देखिए, 1,031,000 active food delivery restaurants के साथ, इनकी partnership है, करीब 1,061,000 active delivery partners है, and average monthly food order of 10.7 million customers, तो काफी अच्छा है, इसका किया है, Zomato ने, आला कि पिछला साल दोस्तो, इस business के लिए काफी जादा एक यहांपर hit किया था, इसको, definitely lockdowns था, restrictions थी, तो यह इस business में आपको definitely hit होता हूँ, देखने को मिले था, लेकिन धेरे-देरे वापिस से दोस्तों, situation जैसे इसे normalize होती जा रहे है, इनके volumes वापिस से बढ़ते जा रहे हैं, competitive strength की बात करें, among the leading food service delivery platforms, recognized consumer brand equity across India, wide spread and efficient on demand hyper local delivery network, a strong network of 1,31,000 जैसा की अब हमने यह already बढ़ी लिया, अगर इनके financials की बात करें, promoters की बात करें, तो professionally managed company है, कोई भी हमपर promoter नहीं है, लेकिन हाँ, investors जरूर है, investors में आपको पताए कौन को ने, देखे info है, जिसके बाद 18% से जादा के stake है, sequisha capital है, I think Uber भी है, तो बड़े-बड़े investors इसमें already शामिल है, अगर financials की बात करें, तो देखें, assets आपको यहां पर बढ़ते होई देखने को मिलेंगे, यह millions में वैज हो है, करीब 3400 करोड के यहां पर assets थे, फिर थोड़े से कम हुए, मार्च 2020 में, 21 में थोड़े और बड़े, revenues आप देखिए, revenues इनके लगातार यहां पर बढ़ते होई देखने को मिले हैं, पिछले 3 साल से, 19 में 1300 करोड थे, around 1400 करोड, 31 मार्च 2020 में थे कराई, करीब-करीब 2700 करोड, and then थोड़े से मार्च में हमको कम होता हो, देखने को मिला पिछला साल दोस्तों पूरा lockdown में चला गया है, और इनके business को काफी वहाँ पर impact वहाँ तो revenue जादा generate नहीं कर पाए, profit आप देख सकते हैं, दोस्तों, यहाँ पर continuously loss making company है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर समझा दिया, क्या इनका main focus रहता है start-ups का, तो start-ups दोस्तों, यह जो का long term growth strategy है, जो इनके जो long term growth prospect है, वो काफी intact मुझे नज़र आता है, उसके पिछे क्या reason है, अभी आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ, और देख सकते हैं, इनके जो net proceeds होगी, वो कैसे utilize होगी, तो funding organic and inorganic growth initiatives meet general corporate purposes, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पार है, आप graphical representation के through दिखाने चाओगा, as of 2019 आप देखिए, जो population है, इंडिया की वो करीब 1.36 billion है, ठीक है, US की 0.33 billion है, चाइना की 1.43 billion है, लेकिन access to internet आप देखेंगे, population only 43% के पास है, ठीक है, अगर US की बात करें तो 88%, चाइना की बात करें तो 63%, तो definitely दोस्तों, इंडिया में जो आप देखेंगे, significant हमको एक rise आता हो, देखने को मिलेगा, internet penetration में भी, as well as smartphone penetration में भी, तो ये एक जवर्दस demand create कर सकता है, Zomato जैसे business के लिए, यहाँ पर जिस प्रकार से Zomato, अभी हम इसकी growth strategy की बात करेंगे, पहले हम ये data देखते है, एक online food delivery market, इंडिया का करीब 4.2 billion का है, US का food delivery business के लिए, restaurant food, food consumption आप देखेंगे, तो 10% है only, US में 54%, China में 58%, online food delivery users only, देखेंगे आप 45 to 55 million है, and भहीं आप US और चाइन में देखेंगे, कितना जादा है, लेकिन आप यहाँ देखेंगे, तो access to internet और जो actually users है, वो कितने कर है इंडिया में, तो opportunity बहुत बढ़ी है, तो यह इसके पीछे और क्या reason सा, देखेंगे, अगर मैं long term growth strategy की बात करूं, zomato की, तो यहाँ पर अगर मैं कुछ general factors की बात करूं, जो zomato के लिए काफी जादा एक positive हो सकते हैं, वो है दोस्तों, पहला rising consumption demand, consumption demand इंडिया की definitely expert reports बहुत जादा बढ़ने वाली है, तो यहाँ पर एक business और grow होते हुए देखने को मिलेंगे, और zomato दोस्तों यहाँ पर अच्छा खासा इस opportunity को tap कर रहा है, significant investment कर रहा है दोस्तों, marketing में आप प्रमोशन देखें, आप कितने head आपको देखने को मिलता है, zomato के different तरीकिस के head आपको देखने को मिलता है, तो definitely यहाँ पर एक consumer जो adoption business है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, market share जिर जिर बढ़ रहा है, जैसे-जैसे market share बढ़ता रहेगा, इनका दोस्तों एक break-even point आने के बाद आपको definitely अच्छी खासी profitability इस business में देखने को मिल सकती है, और जिस प्रकार यह invest करने हैं, technology में, new products में machine learning में, automatic, artificial intelligence में, यह दोस्तों definitely जो है, अभी मैंने एक, अभी यहाँ पर इस RHP में पढ़ा मैंने कि यह nutraceutical product भी rollout करने वाले हैं, Zomato के platform में, तो यह भी positive जीज़ है, अपने बिसनस में product में investment कर रहे हैं, जो इनके cash flows हैं, उसमें यहाँ पर investment, उसको अपने business में लगा रहे है, ठीक है, तो इस पर हमारी जरूर नजर रहेगी, ठीक है, अब बात करें, grey market premium की, तो grey market premium आप देखिए, दोस्तों करीब 12-13 का चल रहा है, तो अभी इसका price band कितना है, 76, तो आप मानके चलिए कि यहाँ पर 15% की आसपा, करीब 18% की आसपा आपको grey market premium listing देखने को मिल सकत कोई भी problem यहाँ पर में को नहीं लगती, Zomato के IPO में, startup है, loss making है, जैसे कि अभी तक जितने startup आया, आपने देखिए, बार भी क्यों loss making था, ठीक है, नजारा, loss making था, सारे startup सही है, जितने भी startups आप आएंगे, आपको loss making देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा long term vision अ तो definitely valuation इसके दोस्तों मुझे अभी तो देखिए, करीब valuation इसके आकी जारी है, करीब 9 billion dollar की जो की market में list होते ही, आई पर already large cap एक Zomato उतरेगा, जहां पर करीब 70,000 करोड का market cap इसका आपको होता हुआ देखने को मिल सकता है, तो already यह large cap बनेगा, तो यहां से देखना पड़े market cap आने वाले भविश्य में, तो definitely हमको पैसा यहां से double होता हो देखने को मिल सकता है near term में, लेकिन 70,000 करोड को market cap already है, तो definitely थोड़ा सा मुझे यह market cap के according देखा जाए, तो थोड़ा सा overvalued अभी लग रहा है, लेकिन price के साब से देखा जाए, तो decent लग रहा है, तो listing gain के लि तो यहां पर आप देख सकते हैं, already large cap company के जैसे list होने वाली है, तो उस बात का भी ध्यान रखिएगा, तो यह है दोस्तो पूरा analysis, I hope यहां पर आपको काफी insight मिल गई होगी, Zomato के regarding आपको क्या करना है, अगर इस्टिल आपके कोई question है, तो comment box में जरूर पूछेगा, मैं जरूर reply करूँगा, मिलते हैं दोस्तों next video में, till then take care, bye bye